पूरे तरीके से कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन हो जाएगा और पूरा पूरा यूपीएससी का सिलेबस आपका कवर हो जाएगा। आपको एक फाइनल मॉक टेस्ट देना है क्योंकि 26 का दिन आपका जो है रेस्ट का दिन है और 27 को आपको यूपीएससी का prelims है। और अंततः आप देखिए आर्ट एंड कल्चर हो गया, ज्योग्राफी का रिवीजन हो गया, कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन हो गया, पूरा पास्ट टेन ईयर का रिवीजन हो गया, मैप बेस्ड रिवीजन हो गया और current affairs पूरा पूरा कंप्लीट हो गया। तो यूपीएससी का prelims जो है 2021 का पूरा पूरा निकल रहा है आप लोगों का। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर आपके अपने चैनल आप आईएएस में। तो UPSC prelims 2021 जो है 27 जून 2021 को है, चार महीने आज से बच रहे हैं लगभग। और इन 120 दिनों में आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, क्या प्लान होना चाहिए, उसको लेकर हम आए हैं। तो दोस्तों 120 दिन का प्लानर डिस्कस करते हैं कि कैसे आपको तैयारी करनी है। देखिए बच, बच्चों को होता क्या है कि एक प्रॉपर गाइडेंस की कमी होती है और इसी को लेकर टीम आप आईएएस ने अनाउंस किया है prelims mentorship बैच 2021। इसकी फ़ीस मात्र फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। स्पेशल डिस्काउंट भी है लोगों के लिए। जिन लोगों को भी ये बैच ज्वाइन करना है उसके लिए आप लोग nine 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 four nine four three six zero पर मैसेज कर कर व्हाट्सएप पे क्वेरी कर सकते हैं। इस बैच की खासियत क्या है कि हम आपको डेली बेसिस पर टारगेट्स देंगे और उन्हीं का टारगेट्स को हमने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है और उनको और डिटेल्ड मैनर में हम आपको वहाँ पे देंगे और डेली बेसिस पे mentorship रहेगी वीडियो कॉल्स के ज़रिए, जूम सेशंस के ज़रिए, और उनको यूट्यूब पे भी लाइव स्ट्रीम किया जाएगा। तो जो भी लोग प्रॉपर स्ट्रेटेजी के साथ UPSC prelims क्वालिफाई करना चाहते हैं वो इस कोर्स को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये अपने आप में यूनिक कोर्स है यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम के लिए। और इस कोर्स का नाम ही हमने रखा हुआ है निकालो prelims 2021। तो जिसमें हम टॉपर्स के साथ साथ मिलकर एक स्ट्रेटेजी प्लान आप लोगों के लिए लेके आए हैं और निश्चित तौर पे जो इसे फॉलो करेगा वो क्वालिफाई ज़रूर करेगा। तो अभी सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि सौ ही सीट्स है, लिमिटेड सीट्स है। तो आइए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब कैसे पता लगाए इन 120 दिन जो बचे हुए हैं कि आपकी प्रिपरेशन जो है वो राइट ट्रैक में है। सबसे पहले कुछ गुड कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की जो है आपको कोचिंग की जो है टेस्ट सीरीज ले लेनी है और उसके आधार पर चेक करना है। और लास्ट फाइव ईयर prelims के क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है। यहाँ पे एक चीज़ हम लोग ऐड ऑन कर देते हैं कि आप आईएएस लेके आए हैं, आप आईएएस समीक्षा सीरीज़, जो कि जिसमें हम लोगों ने 1985 से 2020 तक के पूरे पूरे क्वेश्चन पेपर्स को जो है एनालाइज किया हुआ है। और इसके अलावा हमने अपने टेलीग्राम चैनल पे भी जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के क्विज जो है वो डालने शुरू कर दिए हैं। तो अभी जाकर हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर कर टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाइए, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्विज वहाँ से आप अटेम्प्ट कीजिए और डिटेल्ड।
आज तक के 35 साल के क्वेश्चन एनालाइज करने के बाद जो इम्पोर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे उनको हमने डिस्कस किया है समीक्षा सीरीज़ में, तो उनको जाके ज़रूर देखिए। तो आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए prelims में आपका एम क्या होना चाहिए कि एग्जैक्ट 65 क्वेश्चन तो आपके सही होने ही हैं, तभी आपका सिलेक्शन होगा। और बात अगर आए कि सेफ स्कोर क्या रहे, कि कितना अटेम्प्ट किया जाए, तो 85 तो आपको करने ही करने हैं, क्योंकि अगर 85 से कम करते हैं तो सिलेक्शन की कोई गारंटी नहीं है। तो 85 करे में आपका क्या होगा, 65 मान के चलिए कि आपने जो है 100% श्योर अटेम्प्ट किए हैं तो आपका स्कोर बनता है 130 और इनकरेक्ट है आपके 20, तो इस हिसाब से थ्री थर्टीन पॉइंट टू मार्क्स आपके डिडक्ट हो गए, तो ओवरऑल स्कोर आपका हो गया 116.8। तो कोई भी कट ऑफ जो है लगभग 115 से 120 के बीच में जाएगी, मैक्सिमम इससे ऊपर कट ऑफ नहीं जाने वाली है इस बार की भी। तो ये आपकी स्ट्रेटजी रहनी चाहिए। और अगर 65 का गोल आपने रखा है तो उस तक पहुंचा कैसे जाए। सबसे पहले आपको लगभग हर चीज़ के 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने चाहिए और लगभग लगभग 6500 एम सी क्यूज़ आपको क्वालिटी एम सी क्यूज़ जो है आपको वो प्रैक्टिस कर लेने चाहिए। मतलब कि आपको लगभग 65 test, full length test, sectional test आपको अटेम्प्ट करने हैं। इसी को लेके एक कॉम्प्रिहेंसिव prelims परफॉर्मेंस ट्रैकर जो है हमने बनाया हुआ है, वो भी आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। उसमें देखिए कि हमने टेस्टों को विजन आईएएस, फोरम आईएएस सबके टेस्टों को किस हिसाब से आपको अटेम्प्ट करने हैं वो पूरा पैटर्न आपको दे दिया है। अब देखिए ऐसा क्यों हो जाता है कि 65 तक पहुंचना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि क्वेश्चन ही उसी वे में डिज़ाइन होते हैं। इसके अलावा देखिए जो UPSC prelims के क्वेश्चन होते हैं वो चार टाइप के होते हैं। टाइप 1 के जो क्वेश्चन होते हैं वो ईजी होते हैं, टाइप 2 के क्वेश्चन जो होते हैं ईजी दिखते तो हैं मगर डिफिकल्ट होते हैं, टाइप 3 के क्वेश्चन जो होते हैं वो डिफिकल्ट होते हैं, लगते तो डिफिकल्ट हैं मगर होते बहुत ईजी हैं। टाइप 4 के जो क्वेश्चन हैं वो रियली रियली डिफिकल्ट होते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो इन चारों टाइप के क्वेश्चन आपने देख लिए, तो अब जानते हैं कि कैसे पेपर को अटेम्प्ट करना है। देखिए पे, पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए आपको लगभग 2 राउंड में आपको ट्राई करना चाहिए कि 2 राउंड में आप पेपर को अटेम्प्ट करें। जो मैं करता हूँ वो इसी तरीके से करता हूँ। पहले राउंड में आप लोग क्या कीजिए, जो पहले टाइप 1 यानी कि जो इजी हैं और जो आपको आते हैं उन क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए। सेकंड राउंड में जो है टाइप 2 और टाइप 3 के लिए जो है क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कीजिए, या फिर आप ये कर सकते हैं कि आप 3 राउंड में क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर सकते हैं। पहले राउंड में टाइप 1 करें, दूसरे राउंड में टाइप 2 और टाइप 3 करें, और तीसरे राउंड में केवल टाइप 3 करें और पूरे का रिवाइज करें। इससे क्या होगा कि आप कोई भी क्वेश्चन जो है वो आप मिस आउट नहीं करेंगे। अब देखिए अब ये आखिरी के 120 दिन जो हैं वो आपकी प्रिपरेशन में कितना आ, वेटेज देते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर आपने सिलेबस अभी तक कंप्लीट नहीं किया है तो आप अपना सिलेबस कंप्लीट कर लीजिए। उसके बाद most important thing is about mocks. तो मॉक्स की इंपॉर्टेंस के बारे में मैं पहले भी बात कर चुका हूँ। तो देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है इस स्टेज पे वो है मॉक्स। अब देखिए, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अगर हम बात करें तो मैप वर्क हो गया, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री हो गया जिसमें स्पेक्ट्रम है, तो अगर आपके पास है तो अभी से शुरू कर दीजिए और उसे ख़त्म कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ी है तो। इकोनॉमिक्स का बेसिक ले लीजिए, जैसे कि I I P, C P I, W P I और दूसरे जितने भी इंडेक्स है वो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, रिपोर्ट्स एंड इंडेक्सेस। और साइंस टेक का करंट अफेयर्स पूरा पूरा आप करंट अफेयर्स के लिए हमारी जो है AARAMBH सीरीज़ चालू हो रही है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे बिल्कुल निःशुल्क वो चल रही है और यूट्यूब पे भी वीडियोस उसकी निःशुल्क आ रही हैं। इन्वायरमेंट और करंट इन्वायरमेंट का करंट अफेयर्स जो है पूरा पूरा AARAMBH सीरीज़ में कवर हो रहा है। तो कुल मिला के UPSC prelims आपका क्वालिफाई करना हम लोग सिंप्लीफाई कर दे रहे हैं। अब नोट्स और रिवीजन की बात कर लें तो नोट्स और रिवीजन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले ये मैटर करता है कि आप इस समय पे नोट्स बनाने की बिल्कुल भी मत सोचिए, क्योंकि अब ये पॉसिबल नहीं है कि 120 दिन में आप नोट्स बनाएंगे और उस नोट्स को आप रिवाइज भी कर पाएंगे। आप ट्राई कीजिए कि आप क्वेश्चन सॉल्व करके पीछे जाए, यानी कि इसको बोलते हैं रिवर्स मेथड। तो आप रिवर्स जाइए, रिवर्स इंजीनियरिंग मेथड यूज़ कीजिए, पहले क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए, उस सेक्शन में देखिए कि क्या आप उसको सॉल्व कर पा रहे हैं, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो वापस जाइए और दोबारा से पढ़िए। अब डिस्कस कीजिए चीज़ों को अपने फ्रेंड्स के साथ। इसी को लेके आप आई एस जो है ये mentorship बैच लेके आया है, ताकि एक डिस्कशन रहे होलिस्टिक, सभी लोग आपस में डिस्कस करें। आगे के सेशंस आप एक बार चेक कीजिएगा, हमारे यूट्यूब चैनल पे लाइव रहेंगे। तो इस तरीके से आप अगर चाहें तो अगर कोई भी क्वेरीज है तो आप हमारे दिए गए नंबर पे जो है आप संपर्क कर सकते हैं। टेलीग्राम पे आप हमारे चैनल पे आप आई एस के जो है आप जुड़ सकते हैं। अब देखिए, बात करते हैं prelims mentorship बैच की। देखिए ये प्रोग्राम क्या है prelims 2021 के लिए जो है, इसमें हमने क्या किया है, डेली बेस्ड रूटीन के साथ, डेली एमसीक्यूज के साथ एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी, प्रॉपर गाइडेंस के साथ आपको जो है चीज़ें दे रहे हैं, ताकि आप जो है यूपीएससी का prelims 2021 क्वालिफाई करें। अब कई लोगों के मन में सवाल होगा कि ये कोर्स क्यों ज्वाइन करें। सबसे पहली बात इसलिए ज्वाइन करें क्योंकि जो है आपके पास प्रॉपर स्ट्रेटेजी नहीं है, दूसरी बात कंसिस्टेंसी नहीं है, और चौथी बात आपके पास जो है चीज़ें करने के लिए वो प्रॉपर एक्सपर्टीज़ नहीं है कि कौन सा पोर्शन करना है, कौन सा नहीं करना है, कौन सा छोड़ना है। तो अभी ज्वाइन कीजिए हमारा जो mentorship बैच है। फीस कुछ ज़्यादा नहीं है, मात्र 499 रुपीज़ है। और जैसा कि कहते हैं, those who have courage to walk alone have convoy one day, यानी कि अगर आप अकेले चलने की हिम्मत रखते हैं, एक दिन आपके पीछे काफिला चलेगा, वो काफिला आपके पीछे ज़रूर होगा। अगर आप टीम आप आई एस के साथ जुड़े हुए हैं तो निश्चित तौर पे सफलता आपके कदम चूमेगी। तो आइए अब बात कर लेते हैं 120 दिन का डिटेल्ड स्ट्रेटजी, डिटेल्ड प्लान। अब देखिए आज जैसे कि है 26 तारीख, तो 26 तारीख को आपको करने हैं पॉलिटी। पॉलिटी के कौन से क्वेश्चन आप लोगों को करने हैं? देखिए पॉलिटी में आपको करने हैं historical evolution and features, comparison of Indian constitution schemes without with that of other countries. अब यहाँ पे देखिए इनके लिए सोर्सेज आपको क्या क्या रखने हैं, इलेवन की NCERT, constitution at work, polity by Laxmikant. अब यहाँ पे देखिए इसमें स्पेसिफिकली आपको किन चीज़ों पे ध्यान देना है, आपको यहाँ पे ध्यान देना है कमिटीज़ और कमीशंस पे। इसके अलावा आज आपको क्या करना है, वीकली बेसिस के करंट अफेयर आप उठाइए जून का वीक वन और योजना कुरुक्षेत्र उठाइए आप जून की। इसको आज आपको करना ही करना है ये दो टॉपिक्स को। कल के लिए आपके टॉपिक्स रहेंगे प्रीलिम्स एंड फंडामेंटल राइट्स, और वही रहेगा कि जून का वीक टू का करंट अफेयर और जून की योजना। अब देखिए अट्ठाईस तारीख के लिए डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स सोर्सेज वही रहेंगे, एनसीईआरटी, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन और एट वर्क और लक्ष्मीकांत। कमेटी और कमीशन पे ध्यान देना है। जून का वीक थ्री का आपने करंट अफेयर उठाना है और योजना कुरुक्षेत्र उठाना है जुलाई का। अब एक तारीख की बात कर लेते हैं। एक तारीख को union and state legislature sources वही हैं, यहाँ पे भी वही करना है। अब जून फोर्थ वीक का आपको करंट अफेयर उठाना है और जुलाई की जो है योजना उठानी है आपको यहाँ पर। अब आगे बढ़ते हुए दो तारीख का टारगेट देख लेते हैं। दो तारीख को आपको यूनियन एंड स्टेट लेजिस्लेचर की बात करनी है। यूनियन एंड स्टेट लेजिस्लेचर में आपको गवर्नमेंट स्कीम, वेलफेयर स्कीम, इनको देखना है, मेजरली जो आपको देखना है। आप यहाँ पे जुलाई वीक फर्स्ट का करंट अफेयर और जुलाई की योजना की मैगजीन आपको कवर करनी है। देखिए जो करंट अफेयर्स है वो पूरा पूरा हम AARAMBH सीरीज़ में कवर करा रहे हैं, तो आप यूट्यूब पे जाके हमारी AARAMBH सीरीज़ को देख लीजिए, मेरे हिसाब से कवर हो जाएगा। अब देखिए तीन तारीख की बात करते हैं, judiciary, dispute redressal mechanism and institution, ये आपको करना है, सोर्सेज वही रहेंगे, गवर्नमेंट वेलफेयर स्कीम और जुलाई का जो है वीक टू का करंट अफेयर और जुलाई की जो है आपको योजना जो है वो कवर करनी है। अब देखिए चौ चार तारीख की बात करते हैं। चार तारीख को आपको क्या करना है, चार तारीख को आपको एक टेस्ट रखना है जिसमें इंडिया स्पेसिफिक थिंग्स हो, मेंस की जो है एक्सरसाइज हो, मेंस आंसर राइटिंग भी आपकी हो। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए पाँच तारीख की बात करते हैं। पाँच तारीख को union territories and special areas local bodies आपको कवर करनी है, government social welfare scheme July week third का करंट अफेयर और अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। छः तारीख को आपको पॉलिटी, सेंटर स्टेट रिलेशन Function and responsibility of union and state issues and challenges pertaining to federal structure और इमरजेंसी प्रोविजन ये आपको करने हैं। यहाँ पे जुलाई वीक फोर का करंट अफेयर और अगस्त की आपको योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन और टॉपिक यहाँ पे ध्यान देने वाले गवर्नमेंट सोशल वेलफेयर स्कीम्स रहेंगी। अब देखिए सात तारीख को आपको क्या करना है, पॉलिटी का जो है constitutional and non constitutional bodies. अब यहाँ पे देखिए इसके साथ साथ आपको क्या टॉपिक करने हैं, tangible and intangible cultural heritage site जो यूनेस्को डिक्लेयर करता है उनको आपको कवर करना है सारी की सारी। जुलाई वीक फिफ्थ का करंट अफेयर्स आपको कवर करना है। अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन आपको करनी है। आठ तारीख को आपको एंशिएंट हिस्ट्री की जो है यहाँ से आपकी हिस्ट्री चालू होगी, क्योंकि बीच बीच में कुछ ब्रेक्स लेते रहने चाहिए। तो एंशिएंट हिस्ट्री में आपका क्या चालू होगा, pre historic culture and India, Indus valley civilization. अब यहाँ पे आपके लिए सोर्सेज क्या क्या रहेंगे, क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी एंशिएंट इंडिया की आर एस शर्मा के द्वारा, सिक्स्थ की NCERT our past one and seventh के नाइन्थ की एनसीईआरटी, ट्वेल्थ की NCERT themes in India history past part one. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके क्या रहेंगे, अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी का वीक वन का करंट अफेयर और सितंबर की आपकी यहाँ पे योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन आपकी आ जाएगी। अब नौ तारीख को देखिए एंशिएंट इंडिया की अगर बात करें तो उसमें आपको Vedic society, Jainism, Buddhism, pre Mauryan age ये आपको कवर करना है। यहाँ पे tangible intangible cultural heritage site आपको कवर करनी है। अगस्त वीक टू का करंट अफेयर और सितंबर की आपकी जो है योजना कुरुक्षेत्र की मैगजीन। अब देखिए दस तारीख को आपको क्या कवर करना है, दस तारीख को आपको एंशिएंट इंडिया कवर करना है। एंशिएंट इंडिया के कौन से टॉपिक्स आपको कवर करने हैं, Mauryan empire, post Mauryan empire, और टॉपिक यहाँ पे वही रहा tangible intangible heritage site. इसके अलावा अगस्त वीक थ्री का करंट अफेयर और सितंबर की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब देखिए ग्यारह को आपको क्या करना है, इलेवन मार्च को सीसेट का एक टेस्ट रखिए और एक मेंस रिफ्लेक्टिव एक्सरसाइज यानी कि मेंस बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे। तो जो भी लोग अभी वीडियो को देख रहे हैं और इस शेड्यूल के साथ अपनी तैयारी करना चाहते हैं, आप डिस्क्रिप्शन में जाके कोर्स को सब्सक्राइब कर लीजिए। Prelims 2021 का कोर्स है और बहुत ही उम्दा कोर्स है। मैं ये श्योर करता हूँ कि निकलेगा prelims 2021 अगर आप इस कोर्स में ज्वाइन है तो। तो अब देखिए मंथली बेसिस पे आपको ये चेकलिस्ट देख लेनी है। आपको मंथली बेसिस पे आप क्या करना है, पॉलिटी की एनसीईआरटी करनी है, Yojana Kurukshetra, polity by M Laxmikant, GS का जो वीकली करंट अफेयर था तो वो अगस्त तक का आपको जून से अगस्त तक का पूरा कर लेना है। एंशिएंट इंडिया पूरी कर लेनी है, मेडिवल इंडिया अभी तक आपकी पूरी हो जानी चाहिए। ये चेकलिस्ट आपको रखनी है, डेली बेसिस की चेकलिस्ट और मंथली बेसिस की चेकलिस्ट। अब आगे बढ़ते हुए देखिए बारह तारीख से आपकी एंशिएंट इंडिया चालू है। इंपीरियल गुप्त, इंपीरियल गुप्ताज और हर्षवर्धन आपको दो टॉपिक कवर करने हैं। यहाँ पे tangible intangible cultural heritage site, week four का करंट अफेयर और अक्टूबर की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब बात करते हैं तेरह मार्च की। तेरह मार्च को आपको southern dynasty, Satavahana, Pallava, Chalukya, Pandya of Madurai, Chola dynasty, Rashtrakutas, ये आपको कवर करना है। सोर्सेज आपके क्या क्या रहेंगे, क्लास इलेवेंथ की NCERT old by ancient India, by R S Sharma, class six की एनसीईआरटी और पास्ट वन, क्लास ट्वेल्थ की NCERT themes in Indian history part one, class eleventh की old NCERT medieval India by Satish Chandra, class seventh की NCERT our past second, class twelfth की NCERT themes in Indian history part second. अब यहाँ पे मेडिवल टर्मिनोलॉजीज आपको देखनी है। ये टर्मिनोलॉजीज़ के लिए जितने भी क्रोनोलॉजी और टर्मिनोलॉजी है वो हम अपने चैनल पर कवर कराने वाले हैं, तो उस सीरीज़ को ज़रूर देखें। तो अगस्त 2020 वीक फाइव का current affairs और अक्टूबर की जो आपकी योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन है वो आपको देखनी है। अब चौदह मार्च को क्या करना है आपको, चौदह मार्च को मेडिवल हिस्ट्री चलेगी, Babur advance towards India, Mughal emperors, establishment of the northern Indian empire, Deccan and foreign policies of Mughal, cultural contribution of Mughal and Mansabdari system. इन सभी टॉपिक्स पे डिटेल डिस्कशन हमारे prelims mentorship बैच में होगा। जो भी ज्वाइन करना चाहते हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। मेडिवल टर्म्स टर्मिनोलॉजी यहाँ पे आपको कवर करनी है। अक्टूबर का current affairs के साथ साथ सितंबर का current affair वीक वन का और अक्टूबर की जो है योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। पंद्रह मार्च को आपको क्या करना है, मेडिवल इंडिया का आपको climax and crisis of Mughal empire and Marathas of the Deccan, society structure and growth, economic life pattern and prospect, religion, fine arts, science and terminologies, science and technology, medieval term terminologies और सितंबर का आपको current affair week to का और नवंबर की जो है योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। तो मुझे लगता है इतना अगर आप कर रहे हैं, योजना कर रहे हैं और डेली बेसिस पे कुछ टारगेट रख रहे हैं, टारगेट को अचीव कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पे निकलेगा prelims. तो सोलह मार्च की बात करते हैं। सोलह मार्च को मेडिवल इंडिया की आपको northern Indian first half of eighteen century, Maratha and policy of expansion, cultural development in medieval India, यहाँ पे मेडिकल टर्मिनोलॉजी पर आपको ध्यान देना है और सितंबर वीक टू का current affairs, वीक थ्री का current affairs आपको करना है और नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी की जो है आपको योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन को जो है कवर करना है। सत्रह मार्च को देखिए मॉडर्न इंडिया की advent of Europeans in India, index and report and organisation, September week four का current affair और नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी का जो है आपको योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन करनी है। अब अट्ठारह मार्च को क्या होगा, टेस्ट होगा, मैप बेस्ड टेस्ट होगा, टॉपिक क्या होगा इंडिया स्पेसिफिक और मेंस रिफ्लेक्टिव एक टेस्ट होगा आपका। उन्नीस तारीख को देखिए मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री को आपको शुरू कर देना है, रिवोल्ट ऑफ 1857 से शुरू करते हुए, pre Congress association, policies after 1857, revolutionary nationalism. अब ये सब कवर कहाँ कहाँ से करना है, मॉडर्न इंडिया की विपिन चंद्रा है, आर पास्ट है क्लास एट्थ की, क्लास ट्वेल्थ की themes in Indian history part third है और spectrum of brief of modern Indian history, ये चार बुक्स हैं। मगर अगर आ, समय कम है और आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो स्पेक्ट्रम को पूरा रट्टा मार लीजिए, स्पेक्ट्रम से ही हो जाएगा। बट ये पढ़ेंगे तो फिर prelims में कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा कि।
आपका छूट जाएगा, क्योंकि यूपीएससी एक बुक स्पेसिफिक क्वेश्चन नहीं पूछती, वो टॉपिक स्पेसिफिक पूछती है और इन सभी बुक्स को मिला दे तो हंड्रेड परसेंट टॉपिक्स की कवरेज हो जाती है। अब यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट आपको चीज़ें क्या क्या देखनी है, इंडेक्स रिपोर्ट इसके साथ साथ आपको करनी है, ऑर्गेनाइजेशन करनी है, सितंबर वीक फाइव का करंट अफेयर और दिसंबर की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब 20 मार्च को आपको क्या करना है, 20 मार्च को मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का इंडियन नेशनल मूवमेंट 1905 से नाइनटीन जीरो नाइनटीन वन एट तक का इंडियन यहाँ पे इंडेक्स रिपोर्ट और ऑर्गेनाइजेशन आपको कवर करनी है। अक्टूबर 2020 का वीक वन का करंट अफेयर और दिसंबर की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब 21 मार्च को आपको क्या करना है, इंटीमेशन ऑफ फ्रीडम 1918 टू 1940, यहाँ पे इंडेक्सेस रिपोर्ट और ऑर्गेनाइजेशन साथ में करनी है। अक्टूबर 2020 का वीक टू का करंट अफेयर और दिसंबर 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब 22 मार्च को आपको क्या करना है, 22 मार्च को मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के जो है rise of communalism, Wavell plan, cabinet mission plan, Mountbatten plan, ये आपको कवर करने हैं। इसके साथ साथ festival, important days in news और अवार्ड्स आपको करने हैं। अक्टूबर 2020 का वीक थ्री का करंट अफेयर और जुलाई 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन आपको कवर करनी है। 23 मार्च को आपको क्या करना है, Indian renaissance, social religious movement, civil rebellions during British, tribal peasant and other movements during British India, working class movement 1850 to 1900, growth of communalism. अब 24 मार्च को आपको क्या करना है, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के left and communist trend in national movement, press and education during British period, role of women in freedom struggle, governor general of India, viceroy of India, important person in news, important newspaper general and Congress sessions. इसके अलावा festival, important days and awards, October 2020 का वीक फोर का करंट अफेयर और जुलाई 2020 की जो है योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब 25 मार्च को आपको क्या करना है, आर्ट एंड कल्चर आपका शुरू हो जाएगा, विजुअल आर्ट्स आपको टॉपिक करना है और फेस्टिवल, इंपॉर्टेंट डेज और अवार्ड्स आपको साथ में करना है। नवंबर वीक वन का जो है करंट अफेयर और जून 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब यहाँ पे 25 मार्च को आपका क्या होगा, एक मेंस रिफ्लेक्टिव टेस्ट होगा और 26 मार्च को, सॉरी 27 मार्च को जो है आपका आर्ट एंड कल्चर शुरू के जो है सेकंड टॉपिक आएगा परफॉर्मिंग आर्ट्स। इसको आपको कहाँ से करना है, NCERT class eleventh introduction to Indian art और living craft tradition to India NCERT class eleventh की बुक है। और इसके अलावा आप स्पेक्ट्रम की आती है नितिन सिंघानिया, नितिन सिंघानिया को भी आप रेफर कर सकते हैं। अब इसके साथ साथ आपको क्या करना है, festival, important days and awards, November 2020 का वीक टू का करंट अफेयर और जुलाई 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब 28 मार्च पे आ जाते हैं। 28 मार्च में आपको क्या करना है, 28 मार्च को आपको करना है art and culture, religion, language, literature, institution and organisation. अब इसको आपको कहाँ से करना है, सीसीआरटी की वेबसाइट है, Indian art and culture by Nitin Singhania और एनआईओएस का कल्चर का मटेरियल है, उसको आपको रेफर करना है। इसके साथ साथ आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी करने हैं, जैसे कि मतलब दो टॉपिक्स को हम मिलाते हुए चल रहे हैं, biodiversity hotspot, wild life sanctuary, biosphere reserves, ये आपको कवर करने हैं मैप मार्किंग के अंदर। नवंबर 2020 का वीक थ्री का जो है करंट अफेयर और जुलाई 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब 29 मार्च 2021 को आपको क्या करना है, ज्योग्राफी आपकी शुरू हो जाएगी यहाँ से। अब ज्योग्राफी यहाँ से शुरू हो रही है तो आपको चार पांच टॉपिक करने हैं, origin of the earth, evolution of the earth, geological history of the earth, origin of life, interior of the earth, geology, earthquake, volcano, ये सब आपको कवर कहाँ कहाँ से करने हैं। ये कवर करने हैं आपको N C E R T class eleventh our habitat, N C E R T class eighth our environment, N C E R T class eighth resources and development, N C E R T class ninth tenth contemporary India part one and two, N C E R T class eleventh fundamental of physical geography and India and physical environment, N C E R T class twelfth India people economy and human geography, Oxford की एटलस, जीसी लियोंग की सर्टिफिकेट इन ह्यूमन ज्योग्राफी। तो इन सभी जगह से आपको कवर करने हैं। इस इसके साथ साथ आपको क्या देखना है, biodiversity hotspot, wild life sanctuary, biosphere reserve, ये सब आपको देखने हैं। नवंबर वीक फोर का करंट अफेयर और अगस्त 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। तीस मार्च को आपको क्या करना है, ज्योग्राफी आपका होगा, geomorphic process, distribution of continent and ocean, landform and evolution, biogeography, landform across the world, biodiversity hotspot, wild life sanctuary, biodiversity, biosphere reserve, December 2020 week one का करंट अफेयर और अगस्त 2020 का जो है आपको योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब देखिए इसके अलावा इकतीस मार्च को आपको क्या करना है, क्लाइमेटोलॉजी और वर्ल्ड क्लाइमेट आपको पूरा कर लेना है। इसके साथ साथ biodiversity hotspot, wild life sanctuary और बायोस्फीयर रिजर्व का रिवीजन करना है। दिसंबर 2020 वीक टू का जो है करंट अफेयर और अगस्त 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। एक अप्रैल 2021 को जो है ज्योग्राफी की ओशनोग्राफी और वाटर रिसोर्स आपका पूरा हो जाना चाहिए। इसके साथ साथ टाइप्स एंड कम्युनिटीज़ टॉपिक आपको कंप्लीट करना है। दिसंबर 2020 का वीक थ्री का करंट अफेयर और सितंबर 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन यहाँ से आपकी चालू हो जाएगी। अब देखिए दो अप्रैल को आपका एक टेस्ट होगा, मैप बेस्ड टेस्ट होगा। कॉन्टिनेंट आपको देखने हैं उसमें North America and South America plus यहाँ पे एक मेंस रिफ्लेक्टिव टेस्ट। जो जो लोग हमारी ये वीडियो देख रहे हैं और हमारे mentorship बैच में हैं तो उन्हें यही शेड्यूल बिल्कुल बिल्कुल फॉलो करना है। और यूट्यूब पे भी जो हमारी ये वीडियो को देख रहे हैं तो उनसे मेरा यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ फॉलो कीजिए, क्योंकि ये डिटेल्ड प्लान जो है टॉपर्स के साथ बैठ के बनाया गया है, तो इसे फॉलो कीजिए। क्लास अब देखिए तो दो अप्रैल को आपको करना है, एक टेस्ट आपका होगा जिसमें current affairs होगा plus North America and South America plus main से रिफ्लेक्टिव एक टेस्ट।
इसके अलावा तीन अप्रैल को देखिए ज्योग्राफी का आपको सिलेबस करना है, जो कि है physiography of India, drainage system, Indian climate, demography, census, settlement, agriculture, plus दो टॉपिक आपको करने हैं, टाइप्स एंड कम्युनिटीज़। दिसंबर 2020 का वीक फोर का करंट अफेयर और सितंबर 2020 की आपको जो है योजना कुरुक्षेत्र की मैगजीन। अब देखिए फोर्थ अप्रैल को आपको ज्योग्राफी के मिनरल रिसोर्सेज, एनर्जी रिसोर्सेज और इंडस्ट्री कवर करना है, प्लस ट्राइब्स एंड कम्युनिटीज़ आपको कवर करना है। दिसंबर 2020 का वीक फाइव का करंट अफेयर और सितंबर 2020 का योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब आपको फिफ्थ अप्रैल को क्या करना है, फिफ्थ अप्रैल को आपको एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी कवर करना है। उसमें ecology, ecosystem and its dynamic, bio geochemical cycles, tribes and communities आपको कवर करना है। और जनवरी 2021 का वीक वन का करंट अफेयर और अक्टूबर 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब देखिए इन्वायरमेंट यहाँ से आपका शुरू हो रहा है, तो इसके लिए सोर्सेज आपको क्या क्या रखने हैं। क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी की यूनिट नंबर टेन है, चैप्टर तीन तेरह से सोलह, इसके जो पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। और एनवायरनमेंट बाय शंकर आईएएस या फिर पीएमएफ आईएएस के नोट्स, ये आप प्रेफर कर सकते हैं। अब देखिए इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी का सिक्स अप्रैल का आपका जो टारगेट है वो क्या है, biodiversity, biomes, forest, grassland, mountain and desert ecosystem, aquatic life zones, ocean, rivers and lakes, wetlands, desert conservation, effect of human activities on environment, water resource degradation, mineral environmental degradation. और जनवरी 2021 का वीक टू का करंट अफेयर और अक्टूबर 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब देखिए सेवेंथ ऑफ अप्रैल को आपको एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी की basics of pollution, mining mining and pollution, air pollution, land resources, forest resources, soil resources, water pollution, ये टॉपिक कवर करने हैं। इंडिया ईयर बुक आपको यहाँ से शुरू करनी है और जनवरी 2020 का वीक थ्री का करंट अफेयर और अक्टूबर 2020 की आपको योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब एट्थ अप्रैल को आपको क्या करना है, एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी का क्लाइमेट चेंज बेसिक्स और क्लाइमेट चेंज इम्पैक्ट ये आपको करना है। एक्ट एंड पॉलिसीज़ आपको करना है, एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट ये टॉपिक आपको करना है। इंडिया ईयर बुक यहाँ से आपको शुरू करनी है, उसका जो सेकंड पार्ट है। जनवरी 2021 का वीक फोर का करंट अफेयर और नवंबर 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। नौ अप्रैल को आपका एक सी सेट का टेस्ट देना है और मेंस रिफ्लेक्टिव एक्सरसाइज जिसमें कि आपको मेंस के क्वेश्चन आपको करने हैं, ये आपका किया जाएगा। अब टेंथ ऑफ अप्रैल को आपको इकोनॉमी के basics concepts, national income concept and method of calculation और इन्फ्लेशन। अब यहाँ से क्योंकि इकोनॉमी चालू हो रहा है तो आपके सोर्सेज क्या क्या रहेंगे, Indian economy and economic development class eleventh, class twelfth की introductory micro economics, class twelfth की introductory macro economics, Indian economy by Ramesh Singh, NCERT की क्लास इलेवेंथ की इकोनॉमी एक डेवलपमेंट, एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ की introductory micro economics, NCERT class twelfth की इंट्रोडक्टरी मैक्रो इकोनॉमिक्स और Indian economy by Ramesh Singh.
तो अब यहाँ पे दूसरे टॉपिक्स आपको क्या करने हैं, इंडिया ईयर बुक यहाँ पे आपको करनी है जनवरी 2021 का वीक फाइव का करंट अफेयर और नवंबर 2020 का करंट अफेयर्स। अब इसके अलावा इलेवेंथ अप्रैल को आपको money banking, financial market and its instrument और डिफेंस मिलिट्री एक्सरसाइज और ऑपरेशंस ये आपको कवर करना है। इसके अलावा फरवरी 2021 का वीक वन का करंट अफेयर और नवंबर 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब 12 अप्रैल को देखिए इकोनॉमी के monetary policy in India, public finance, defence ministry exercise and operations, February 2021 का वीक टू का करंट अफेयर और दिसंबर 2020 का करंट अफेयर्स आपको आ, मतलब योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन आपको कवर करनी है। अब यहाँ पे 13 अप्रैल की बात कर लेते हैं, fiscal policy, taxation, foreign trade, international organisation, defence military operations यहाँ पर एडिशनल टॉपिक है। और फरवरी 2021 का वीक थ्री का करंट अफेयर और दिसंबर 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। तो अब देखिए मंथली बेसिस की चेकलिस्ट को अब आप देख लीजिए कि आप अप्रैल तक कितना करंट, कितनी चीज़ें कवर कर चुके हैं। मॉडर्न हिस्ट्री आपका हो गया, स्पेक्ट्रम आपकी हो गई, ज्योग्राफी एनसीईआरटी सिक्स टू ट्वेल्थ हो गई, जीसी लियोंग हो गई, आर्ट एंड कल्चर की एनसीईआरटी हो गई, Indian art by Nitin Singhania CCRT की वेबसाइट आपने कर ली, इन्वायरमेंट की बायोलॉजी की एनसीईआरटी कर ली, शंकर आईएएस आपका पूरा हो गया, इकोनॉमी आपका पूरा हो गया, इकोनॉमी की रमेश सिंह बजट 2021 का वो हो गया, इकोनॉमी सर्वे का एनालिसिस हो गया, योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन हो गई, और आपका करंट अफेयर्स लगभग अगस्त से फरवरी तक का करंट अफेयर हो गया, अक्टूबर से दिसंबर तक की आपकी योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन हो गई। देखिए आप टारगेटेड रहेंगे तो दो महीने में आप कितना ज़्यादा कवर कर रहे हैं, बजाय इसके कि आप पूरी प्रिपरेशन शुरुआत से करें। इस टारगेट से अगर आप चलेंगे तो निश्चित तौर पर सफलता आपके साथ होगी। फोर्थ अप्रैल को आपको क्या करना है, land resources, land reforms, agriculture finance, agricultural credit institution, crop insurance in India, role of agricultural system and economy. अब यहाँ पे देखिए defence military exercise and operation, February 2021 का वीक फोर का करंट अफेयर और दिसंबर 2020 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब देखिए इसके अलावा फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल को आपको क्या करना है, इकोनॉमी के टॉपिक्स करने हैं, agricultural marketing subsidies, agricultural revolution in India और फूड प्रोसेसिंग। इसके अलावा जीआई टैग, आईपीआर, ट्रेडमार्क्स और मार्च 2021 का करंट अफेयर्स प्लस जनवरी 2021 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब आपको 16 अप्रैल को क्या करना है, एक टेस्ट देना है, मैप बेस्ड टेस्ट होगा जिसमें कॉन्टिनेंट एशिया आपको लेना है, ओशियाना लेना है और मेंस रिफ्लेक्टिव एक टेस्ट आपको यहाँ पे लिखना है। किसका, जो अभी तक आपने टॉपिक्स कवर कर लिए हैं उन उनका टेस्ट जो हमारे mentorship बैच में उनको हम लोग कराएंगे और जो यूट्यूब पे देख रहे हैं वो खुद करिए। इन टॉपिक्स के आधार पर सेक्शनल टेस्ट ले लीजिए और उन टेस्ट को आप अटेम्प्ट कीजिए। अब सत्रहवें सेवनटीन्थ अप्रैल को देखिए financial institution budget 2021, economic survey 2021, Budget and budget 21 and 22 economic survey यहाँ पे करिए, जीआई टैग, आईपीआर और ट्रेडमार्क, और मार्च 2021 वीक टू का करंट अफेयर और जनवरी 2021। अब यहाँ पे देखिए इकोनॉमी का स्पेसिफिक टॉपिक लिया है बजट, तो यहाँ पे बजट का डॉक्यूमेंट आपको पढ़ना पड़ेगा, इकोनॉमिक सर्वे पढ़ना पड़ेगा। अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं, space and defence technology, biotechnology और बायोलॉजी। अब इसके लिए आपकी क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्लास सिक्स टू नाइन्थ की एनसीईआरटी, साइंस रिपोर्टर की मैगजीन और राज्यसभा टीवी का आता है साइंस मॉनिटर, उसे आपको देखना चाहिए। अब जीआई टैग, आईपीआर और ट्रेडमार्क ये आपके एडिशनल टॉपिक हो गए। और यहाँ पे मार्च 2021 का वीक थ्री का करंट अफेयर प्लस जनवरी 2021 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब देखिए नाइनटीन ऑफ अप्रैल को आपको क्या करना है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में IT, electronic, telecommunication, cyber crime, nano science and nano technologies और रोबोटिक्स आपको करना है। जीआई टैग, आईपीआर, ट्रेडमार्क ये आपको करना है। मार्च 2021 वीक फोर का करंट अफेयर और फरवरी 2021 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब देखिए ट्वेंटी अप्रैल को आपको क्या करना है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में health, energy, nuclear technology, GI tag, IPR, trademark और मार्च 2021 का वीक फाइव का करंट अफेयर, फरवरी 2021 का योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब देखिए 20 अप्रैल को आपको क्या करना है, science and technology, health, energy and nuclear energy, GI tag, IPR और ट्रेडमार्क्स और मार्च 2021 का वीक फाइव का करंट अफेयर और फरवरी 2021 की योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन। अब एक कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन टेस्ट यहाँ से शुरू होते हैं आपके। अब देखिए सबसे पहले पॉलिटी का एक रिवीजन टेस्ट लीजिए और इसमें पॉलिटी प्लस पॉलिटी का करंट अफेयर करिए, कहाँ से, AARAMBH सीरीज से, और जल्दी एमसीक्यू सीरीज भी हम लोग निकालेंगे, उसे भी हमारे चैनल पे देख लीजिए। पॉलिटी का रिवीजन सीरीज अब आप एक और टेस्ट दीजिए और करंट अफेयर पॉलिटी का कीजिए। अब देखिए तेईस अप्रैल को आपको क्या करना है, मॉक टेस्ट देना है दूसरा और एक मेंस रिफ्लेक्टिव टेस्ट। अब चौबीस अप्रैल को फिर से एक पॉलिटी का टेस्ट प्लस करंट अफेयर, पच्चीस को फिर से पॉलिटी का रिवीजन और रिवीजन टेस्ट और करंट अफेयर, छब्बीस को फिर पॉलिटी, सत्ताईस को फिर एक टेस्ट, अट्ठाईस को टेस्ट, उनतीस को टेस्ट, इस तरीके से पॉलिटी के आप लगभग छः टेस्ट अटेम्प्ट कर लेंगे। उनतीस को फिर एंशिएंट इंडिया पे आइए, एंशिएंट इंडिया का एक टेस्ट दीजिए। तीस अप्रैल को क्या कीजिए, एक मैप बेस्ड टेस्ट दीजिए जिसमें कॉन्टिनेंट लीजिए यूरोप और अफ्रीका, और एक मेंस रिफ्लेक्टिव टेस्ट लिखिए। अब एक मई आ गए, एक मई को एंशिएंट इंडिया का रिविजन टेस्ट दीजिए, प्लस करंट अफेयर्स कीजिए हिस्ट्री के। दो अप्रैल दो मई को क्या कीजिए, एंशिएंट इंडिया का टेस्ट दीजिए। तीन अप्रैल को फिर एंशिएंट इंडिया का दीजिए। चार को मेडिवल इंडिया का रिवीजन करते हुए टेस्ट दीजिए। पाँच को आप दीजिए मेडिवल का फिर से रिवीजन टेस्ट। छः को फिर मेडिवल का टेस्ट दीजिए। सेवन्थ को सी सेट का टेस्ट दीजिए। एट्थ मई को मॉडर्न इंडिया का रिवीजन टेस्ट दीजिए। नाइन को भी मॉडर्न इंडिया का, टेन को फिर मॉडर्न इंडिया का, इलेवन को फिर मॉडर्न इंडिया का, ट्वेल्व को फिर मॉडर्न इंडिया का रिवीजन करने के बाद टेस्ट। तो अब देखिए यहाँ पे मंथली चेकलिस्ट में देखिए आपने क्या क्या प्रोग्रेस कर लिया। एनसीईआरटी आपने कर ली, साइंस टेक की सिक्स टू नाइन्थ, योजना कुरुक्षेत्र कर ली, दोबारा रिवीजन भी हो गया, पॉलिटी का रिवीजन हो गया, जीएस का वीकली आपका सेकंड रिवीजन भी हो गया और हिस्ट्री का रिवीजन, इकोनॉमी का रिवीजन, साइंस टेक का रिवीजन, यानी कि 99% आपका prelims का कोर्स कंप्लीट हो गया। अब देखिए तेरह को आपको क्या करना है, आर्ट एंड कल्चर करना है, आर्ट एंड कल्चर का रिवीजन टेस्ट। फिर चौदह को मैप बेस्ड टेस्ट जिसमें टॉपिक इन न्यूज़ और मेंस रिफ्लेक्टिव एक मेंस का टेस्ट आपको यहाँ पे लगाना है। पंद्रह तारीख को आर्ट एंड कल्चर का रिवीजन टेस्ट, सोलह को फिर आर्ट एंड कल्चर का, सत्रह से ज्योग्राफी के रिवीजन टेस्ट चालू होंगे जो कि आपके बीस तारीख तक चलेंगे। इक्कीस तारीख को आपको क्या होगा, मेंस का एक रिफ्लेक्टिव टेस्ट देना है। फिर बाईस तारीख को ज्योग्राफी का रिवीजन करिए। अब तेईस से आप इन्वायरमेंट का रिवीजन शुरू कर दीजिए। तेईस से लेके सत्ताईस तारीख तक आप जो है मई में ये छब्बीस तारीख तक, पच्चीस तारीख तक जो है आप इन्वायरमेंट का रिवीजन करते हुए टेस्ट दीजिए। छब्बीस से आप इकोनॉमी का टेस्ट दीजिए और रिवीजन भी करते रहिए। अट्ठाईस को आप क्या कीजिए कि मेंस बेस्ड टेस्ट और संडे का मैप बेस्ड रिवीजन करिए। अब उनतीस से फिर एक जून तक जो है आप इकोनॉमी को रिवाइज करिए और इकोनॉमी का टेस्ट दीजिए। अब दो तारीख से लेके आपका कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन शुरू हो जाएगा, यानी कि पूरा पूरा रिवीजन, और इसके साथ साथ आप टेस्ट भी लगाते रहिए। तो ये रिवीजन क्या होगा, पूरे तरीके से कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन हो जाएगा और पूरा पूरा यूपीएससी का सिलेबस आपका कवर हो जाएगा। अब छः सात आठ नौ नौ तक फिर पूरा कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन कीजिए नौ जून तक। फिर दस जून को टेस्ट दीजिए सी सेट का। ग्यारह जून से आप क्या कीजिए, कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन कीजिए दोबारा से। अब बारह जून से फिर पॉलिटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाइए लास्ट टेन ईयर के। इसके लिए क्या कीजिए, आप आई की समीक्षा सीरीज देख लीजिए। ग्यारह बारह तेरह चौदह तक आप ये आप आई की रिवीजन वीडियोस देख लीजिए। मुश्किल से पंद्रह बीस वीडियोस होंगी और पूरे पॉलिटी कवर करा देंगे 1985 से अभी तक की। अब देखिए चौदह से आपको क्या करना है, हिस्ट्री शुरू करना है पंद्रह तक। तो ये दो दिनों में आप हिस्ट्री की जो है समीक्षा सीरीज देख लीजिए। पन सोलह तारीख को फिर आर्ट एंड कल्चर शुरू हो रहा है, आर्ट एंड कल्चर की रिवीजन सीरीज देख लीजिए। सत्रह को इन्वायरमेंट इकोलॉजी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, इसकी भी समीक्षा सीरीज हमने बनाई हुई है। अट्ठारह को आर्ट एंड कल्चर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करिए। उन्नीस को फिर ज्योग्राफी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी कि समीक्षा सीरीज हमारे देखिए। बीस को ज्योग्राफी की रिवीजन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के थ्रू। ट्वेंटी वन को फिर इन्वायरमेंट और इकोलॉजी, बाईस को इकोनॉमी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तेईस को इकोनॉमी के, चौबीस को साइंस एंड टेक और पच्चीस को आपको एक फाइनल मॉक टेस्ट देना है, क्योंकि छब्बीस का दिन आपका जो है रेस्ट का दिन है और सत्ताईस को आपको यूपीएससी का prelims है। और अंततः देखिए आर्ट एंड कल्चर हो गया, ज्योग्राफी का रिवीजन हो गया, कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन हो गया, पूरा पास्ट टेन ईयर का रिवीजन हो गया, मैप बेस्ड रिवीजन हो गया और करंट अफेयर्स पूरा पूरा कंप्लीट हो गया। तो यूपीएससी का prelims जो है 2021 का पूरा पूरा निकल रहा है आप लोगों का। और अंततः यही कहूँगा कि टीम आप आई ने जो है ये mentorship बैच जो लॉन्च किया है, ये हंड्रेड परसेंट सक्सेस गारंटी ले रहा है आप लोगों की। तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि कोर्स की फ़ीस कुछ ज़्यादा नहीं है, केवल फोर नाइन्टी नाइन है पूरी mentorship. आपने पीछे शेड्यूल देखा, जो पूरा शेड्यूल है, पूरा पूरा शेड्यूल ये है कि हम आपको डेली बेस पे टारगेट्स दे रहे हैं। उन डेली बेसिस पे जो टारगेट्स हैं उनके आधार पे हम आपसे जो है स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड कर रहे हैं, टेस्ट भी ले रहे हैं। अगर एक ही हमारे कंपोनेंट को आप ले लें, मार्केट में इसकी कॉस्ट चालीस से पचास हज़ार है, बट हम आपको दे रहे हैं केवल 499 में। तो अभी ज्वाइन कीजिए। Thank you. हमें लगा कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और जुड़े रहिए टीम आप आईएएस के साथ। जितना ज़्यादा आप लोग शेयर करेंगे उतना ज़्यादा लोगों तक ये पहुँचाइए कि जी मार्केट में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो आपको वैल्यू दे रहे हैं, वैल्यू ऑन मनी। हमारा पैसा, हम हमारा पैसा कमाना उद्देश्य नहीं है, बल्कि आपको क्वालिटी कंटेंट देना है। तो हमें इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपको टेलीग्राम पे इसकी पीडीएफ चाहिए, जो लेक्चर अभी हमने रिकॉर्ड किया है, तो आप टेलीग्राम पे आप आईएएस ऑफिशियल सर्च करिए, वहाँ पे जाके आपको मिल जाएगा। और अभी सब्सक्राइब करें आप आईएएस को। धन्यवाद।